अरबों रुपए के बहुचर्चित सृजन घोटाले से जुड़ी इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है। CBI ने सृजन घोटाला मामले में बड़ी कार्रवाई की है। भागलपुर के सबौर से दो और साहिबगंज से एक महिला को CBI ने गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार महिलाओं में मोहम्मद शकील अहमद की पत्नी जसीमा खातून, समर समरेंद्र की पत्नी राजरानी वर्मा और अभिषेक कुमार की पत्नी अपर्णा वर्मा शामिल है। गिरफ्तारी के बाद तीनों महिलाओं को पटना लाया गया है, जहां तीनों महिलाओं से पूछताछ की जा रही है। नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मैं हूं आपके साथ पीयूष प्रियदर्शी। सृजन घोटाला मामले में CBI की बड़ी कार्रवाई हुई है, जिसमें तीन महिलाएं गिरफ्तार किए गए हैं। पूछताछ फिलहाल इस पूरे मसले पर जारी है। पूरी खबर हम आपको विस्तार से बताएं, उसके पहले समझिए कि क्या है ये पूरा सृजन घोटाला। ये घोटाला एक एनजीओ, नेताओं, सरकारी विभागों और अधिकारियों के गठजोड़ की कहानी है। इसके तहत शहरी विकास के लिए भेजे गए पैसे को गैर सरकारी संगठन के अकाउंट में पहुंचाया गया और वहां से बंदरबाट का सिलसिला शुरू हुआ। इंडियन एक्सप्रेस ने अपनी छानबीन में पाया कि एक छोटा सा एनजीओ सृजन महिला विकास सहयोग समिति लिमिटेड भागलपुर जिला प्रशासन के आधा दर्जन सरकारी विकास योजनाओं का पैसा चोरी कर रहा था। ये सब अधिकारियों, बैंक कर्मियों और सृजन के सदस्यों द्वारा किया जा रहा था। तो वहीं मनोरमा देवी नाम की महिला ने उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में सृजन महिला विकास सहयोग समिति की शुरुआत की थी। 1966 में सृजन को सहकारिता विभाग में कोऑपरेटिव सोसाइटी के रूप में मान्यता मिल गई। कोऑपरेटिव सोसाइटी के रूप में सदस्य महिलाओं के पैसे जमा भी किया करते थे और इस जमा पैसे पर उन्हें ब्याज भी दिया जाता था। यह संस्था तमाम महिलाओं को कर्ज भी देती थी। खबरों के मुताबिक 2007-8 में सृजन कोऑपरेटिव बैंक खुल गया, लेकिन इसके बाद घोटाले का खेल शुरू हुआ। भागलपुर सरकारी खजाने का पैसा सृजन कोऑपरेटिव बैंक के खाते में ट्रांसफर होता था, फिर इस पैसे को बाजार में लगाया जाता था। सृजन में स्वयं सहायता समूह के नाम पर कई सारे फर्जी ग्रुप बनाए गए, उनके खाते खुले और इन खातों के माध्यम से नेताओं और अधिकारियों का काला धन सफेद किया जाने लगा। मामला इस कदर बढ़ गया कि सरकारी विभाग के बैंकर्स चेक या सामान्य चेक के पीछे सृजन समिति की मुहर लगाते हुए मनोरमा देवी हस्ताक्षर कर देती थी। तो वहीं इस तरह उस चेक का भुगतान सृजन के उसी बैंक में खुले खाते में हो जाता था। जब भी कभी संबंधित विभाग को अपने खाते की विवरण चाहती थी तो फर्जी प्रिंटर से प्रिंट कराकर विवरणी दे दी जाती थी। इस तरह विभागीय ऑडिट में भी अवैध निकासी पकड़ में नहीं आ पाती थी। उस वक्त नीतीश कुमार सत्ता संभाल रहे थे। इसी बीच लालू प्रसाद यादव ने उन पर आरोप लगाया था कि सृजन नाम के एनजीओ से भाजपा के शाहनवाज हुसैन और गिरिराज सिंह जैसे नेताओं के घनिष्ठ संबंध रहे हैं। इस आरोप के समर्थन में लालू ने कुछ फोटोज भी जारी किए थे, जिसमें ये दोनों नेता एनजीओ की संस्थापक मनोरमा देवी के साथ दिख भी रहे थे। शुरुआती रिपोर्ट्स के मुताबिक ये घोटाला 502 करोड़ का था। फिर कहा गया कि सृजन घोटाला 700 करोड़ का है। तो वहीं मीडिया चैनल्स एनडीटीवी और इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक ये घोटाला 700 करोड़ का बताया गया।
तो वहीं एक भाषण के दौरान भी नीतीश कुमार ने इसे 250 करोड़ का घोटाला बताया था। स्पष्ट है कि घोटाला वाकई कितने करोड़ का है जो बिहार में खूब फला फूला। तो वहीं CBI ने सृजन घोटाले मामले में आज बड़ी कार्रवाई करते हुए तीन औरतों को गिरफ्तार किया है। सृजन विकास सहयोग समिति की कार्यकारिणी में तीनों महिलाएं शामिल भी थे। अगस्त महीने में भी CBI की टीम राजरानी, अपर्णा वर्मा और जसीमा खातून के घर पहुंची थी, लेकिन इस बात की भनक लगते ही तीनों महिलाएं मौके से फरार हो गए थे। जिसके बाद 29 नवंबर की देर रात CBI की टीम ने एक बार फिर तीनों महिलाओं के घर पर छापेमारी की, जहां से तीनों महिलाओं की गिरफ्तारी भी कर ली गई है। तीनों को पटना लेकर CBI की टीम पहुंच चुकी है, जहां उन सबसे पूछताछ किया जा रहा है। सृजन घोटाला का यह मामला एक दशमलव छत्तीस करोड़ तिरानवे लाख रुपए से अधिक का है। सरकारी राशि को सृजन विकास महिला सहयोग समिति लिमिटेड के अकाउंट में ट्रांसफर किया गया था। इस मामले में CBI ने पहले ही बीजेपी नेता विपिन शर्मा, उनकी पत्नी रूबी शर्मा, घोटाले का मास्टरमाइंड पीके घोष, ऑडिटर पूर्णेंदु कुमार को गिरफ्तार किया था। 2018 में आरसी सिक्स ए से जुड़ा यह मामला दर्ज किया गया था, जिसके बाद कोर्ट ने 11 फरवरी 2021 को मामले पर संज्ञान लिया। सुनवाई के दौरान कई आरोपियों के खिलाफ समन और वारंट भी जारी किया गया था, लेकिन आरोपित कोर्ट में हाजिर नहीं हुए थे। CBI कोर्ट ने रजनी प्रिया, जसीमा खातून, सीमा देवी, राजरानी वर्मा, अपर्णा वर्मा, रूबी कुमारी, पूर्णेंदु कुमार और सतीश कुमार के खिलाफ गैर जमानती वारंट भी जारी किया था। सृजन संस्था की संस्थापक मनोरमा देवी की बहू रजनी प्रिया के खिलाफ भी वारंट जारी हुआ था। तो वहीं जब ये घोटाला उजागर हुआ तब रजनी प्रिया फरार हो गई थी। तो वहीं विपक्ष इस पूरी कार्रवाई को लेकर सरकार पर ही उल्टा हमलावर है और तंज कस रही है। ये आरोप लगा रही है कि शराबबंदी कानून के विफलताओं से नजर भटकाने के लिए CBI की यह कार्रवाई की जा रही है। बहरहाल इस पूरे मसले, इस पूरे मामले पर रहेगी जनता जंक्शन की नजर। इस पूरी खबर पर आप अपनी राय, अपनी प्रतिक्रिया में कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी कैमरे के पीछे थे मेरे सहयोगी मोहित, मैं था आपके साथ पीयूष प्रियदर्शी। इस वीडियो को आप सब ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और बने रहें जनता जंक्शन के साथ।